नमस्कार दोस्तों, क्या आपके गुड़हल का पौधा हमेशा बीमार रह रहा है? उस पर कोई कलियाँ नहीं आ रही या कलियाँ आ रही हैं तो फूल बनने से पहले गिर जा रही हैं या पत्तियों का विकास नहीं हो रहा है, पौधे का विकास नहीं हो रहा है, पत्तियाँ पीली हो रही हैं, पत्तियाँ सिकुड़ रही हैं, आपका पौधा कंटिन्यू बीमार चल रहा है। तो आज एक ऐसा fertilizer लाई हूँ जिसका इस्तेमाल करके आपके पौधे पर हंड्रेड परसेंट फूल ही फूल आएंगे दोस्तों। तो आप खुद ही देख सकते हैं कि मेरे इस गुड़हल के पौधे पर कितने ढेर सारे फूल आए हैं दोस्तों। तो बता दें दोस्तों कि जो गुड़हल का पौधा होता है वो हैवी फीडर प्लांट होता है, उसको समय समय पर खाद और समय समय पर उसकी विशेष देखभाल करनी पड़ती है, तब जाके ऐसे आपके पौधे पर फूल और कलियां आते हैं दोस्तों। तो आज मैं जो खाद लेकर आई हूँ और जो इससे संबंधित अच्छी जानकारियाँ हैं और पौधे का कैसे देख रेख करना है उसके लिए आप मेरे वीडियो में बने रहिएगा, ताकि आपको समझ में आए कि मैं क्या अपने वीडियो के माध्यम से लाई हूँ और क्या आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ, जिसको आप समझकर फॉलो करेंगे। उसके बाद आपके गुड़हल के पौधे पर अच्छी ग्रोथ होगी और अच्छे फूल और कलियाँ आएंगी दोस्तों। तो चलिए बता दें कि अगर आप ऐसे फूल पाना चाहते हैं गुड़हल के पौधे पर या कोई भी फूल वाला पौधा हो, तो उसको कम से कम आठ से दस घंटे की सनलाइट दिखाइएगा। आठ से दस घंटे की अगर उसको धूप मिलती है या पूरे दिन के धूप मिलती है तब जाके पौधा अच्छे से ग्रोथ करता है। क्योंकि जो भी फूल वाले पौधे होते हैं अगर उन्हें आप प्रॉपर तरीके से धूप नहीं दिखाएंगे तो वह पौधा कतई विकास नहीं करता है और धीरे धीरे फंगस के चपेट में आ जाता है। उसके बाद पौधा अचानक से डेड कर जाता है और आप समझ भी नहीं पाते हो। तो सब बता दें कि पौधे की मतलब अच्छी ग्रोथ के लिए और पौधे को सुरक्षित रखने के लिए धूप का बहुत बड़ा महत्व होता है। तो पौधे को अच्छी धूप दीजिए ही दीजिए दोस्तों, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं कि पौधे की मिट्टी दोस्तों, पौधे की जो मिट्टी होती है उसको आप महीने में दो बार खुदाई करिएगा। खुदाई करने से एक बार एक फ़ायदा ये होता है मिट्टी की उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है। दूसरा फ़ायदा होता है अगर मिट्टी में कोई कीड़े मकोड़े रहते हैं तो वह मर जाते हैं। तीसरा फ़ायदा होता है मिट्टी ताकतवर हो जाती है, मिट्टी में दोगुनी जान आ जाती है। चौथा फ़ायदा ये होता है कि अगर एक्स्ट्रा जड़ें रहती हैं तो वह ख़त्म हो जाती है, रूट बाउंड होने का डर नहीं रहता है। और पांचवा फ़ायदा ये होता है कि जो मिट्टी के अंदर जो ये जड़ें हैं वह थोड़ी सी ऑक्सीजन पा जाती हैं, जिसके वजह से पौधा बहुत तेज़ी से अपनी ग्रोथ बढ़ाता है और स्वस्थ कलियां और स्वस्थ फूल देता है दोस्तों। <coughs> सॉरी। उसके बाद जो भी कलियां आती हैं फूल बन के गिरती है और जो सिकुड़ापन रहता है पत्तियों में, कैल्शियम, मैग्नीशियम, दुनिया भर की जो मल्टीविटामिन्स की कमी रहती है वह सारी कमियां दूर हो जाती हैं दोस्तों। तो ये फ़ायदा होता है मिट्टी की।
<coughs> खुदा दोस्तों, उसके बाद हम बात करते हैं पौधों के ऊपर। अगर पौधों के ऊपर कोई कीड़े मकोड़े का अटैक हो जाता है, उसके वजह से अचानक से पत्तियाँ आपकी पीली होने लगती हैं, पौधे अपनी ग्रोथ गंवा देते हैं, या पौधों के ऊपर मीली बग का अटैक हो जाता है, उसके वजह से भी समस्याएँ आती हैं। तो इसका एकमात्र समाधान ये है कि आप डेली शावरिंग करते हुए पानी देंगे पौधे को, तो एक तो शावरिंग भी हो जाएगी, दूसरा फ़ायदा ये होगा कि पौधों के ऊपर अगर कोई कीड़े मकोड़े रहेंगे वह पानी के धुलते ही वह नालियों में बह जाएंगे दोस्तों। आ नहीं बह रहे हैं, अगर आप नहीं शावरिंग कर सकते हैं तो आप महीने में दो बार कीटनाशक का उपयोग करिए, और नहीं तो जो मैंने बताया कि डेली शावरिंग करते हुए पानी डालिए, क्योंकि जब मीली बग या लाही वगैरह लग जाती है उसके वजह से भी पौधा अपनी ग्रोथ गंवा देता है दोस्तों। तो जिसकी वजह से कलियां फूल बनने से पहले गिर जाती हैं, पत्तियां पीली हो जाती हैं, दुनिया भर की समस्याएं हो जाती है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि मिट्टी में कंटिन्यू नमी रहती है दोस्तों, उसके वजह से भी पौधा कंटिन्यू बीमार चलता है। दोस्तों इस बात का ख्याल रखिएगा कि मिट्टी में कंटिन्यू पानी नहीं ठहरना चाहिए। कंटिन्यू पानी का ठहराव जब मिट्टी में हो जाता है तो वह धीरे धीरे जड़ें खराब होने लगती है, जिसके वजह से पौधा अचानक से सूख जाता है या पत्तियां पीली हो जाती हैं या कलियां फूल बनने से पहले गिर जाती हैं, पत्तियां बर्न हो जाती हैं, दुनिया भर की समस्याएं आती हैं। तो इस बात का आप ख्याल रखिएगा कि मिट्टी में कंटिन्यू नमी नहीं होनी चाहिए, उससे थोड़ा सा फंगस भी उत्पन्न हो जाते हैं, कभी-कभी कीड़े मकोड़े भी उत्पन्न हो जाते हैं, तो इस बात का ख्याल रखिएगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि मिट्टी में आप महीने में एक बार नीम खली डालना न भूलें। नीम खली डालने से पौधों की जो जड़ें होती हैं थोड़ी सी मजबूत हो जाती हैं। अगर कोई कीड़े मकोड़े पौधे की मिट्टी में होते हैं तो वह मर जाते हैं। तो नीम खली मिट्टी में डालना ही चाहिए। पौधों को अगर स्वस्थ रखना है तो जो जो कार्य मैंने आपको बताया है उस उस कार्य को आप करिए। तो नीम खली भी ज़रूरी है महीने में, और मिट्टी की खुदाई भी ज़रूरी है, प्रॉपर तरीके से धूप दिखाना भी ज़रूरी है, और पानी चेक करके हमेशा डालना है। हमेशा मिट्टी में कंटिन्यू कहते हैं कि गीलापन नहीं होना चाहिए, तो ये सब बात का ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए अब हम बताते हैं कि खाद क्या डालना है दोस्तों। तो ये सब जानकारियाँ मैंने आपको दे दी जो पौधे को स्वस्थ रख सकती हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, यही वह पौधा है जिसमें मैं खाद डालने वाली हूँ। तो खाद डालने से पहले पौधे के ऊपर जो भी सूखे पत्तियाँ हों उसको हटा दीजिएगा। मिट्टी में अगर कोई घास वगैरह हो, अबाड़ कबाड़ हो, उसको निकाल के आप फेंक दीजिएगा, क्योंकि पौधे की एक्स्ट्रा एनर्जी को ले लेती है, जिसकी वजह से पौधे के विकास में बाधा अवरोध होती है।
तो देख सकते हैं कि ये जो फूल के सूखे हुए पीस है, मैंने इसको पहले ही तोड़ के गिरा दिया था। तो आप भी जो भी पौधे के ऊपर सूखे सूखे फूल हो, पत्तियाँ हो, उसको तोड़ के हटा दीजिएगा, क्योंकि ये पौधे की एक्स्ट्रा एनर्जी को ले लेते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये काम करना है। और एक बात बता दें कि अगर आप चाहते हैं कि आपके पौधे की अच्छी ग्रोथ हो तो साफ़ सफाई का विशेष ध्यान दीजिएगा। साफ़ सफाई का मतलब होता है समय समय पर चेक करते रहिएगा कि कोई घास वगैरह ना निकला हो, कोई सूखे ब्रांच हो, तो ये सब चीज़ें हटा दे देंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। तब जाके पौधा अच्छे से अपनी ग्रोथ बना करता है और जब ग्रोथ करता है तो वही पौधा पर अच्छे से फूल वगैरह होते हैं। तो मैंने मिट्टी की खुदाई कर दी थी दोस्तों, और खुदाई करने के एक दिन पहले ही थोड़ी सी गोबर की खाद भी इसमें डाली थी, लेकिन आज मैं और भी खाद डालने जा रही हूँ। तो देख <clears throat> देख सकते हैं दोस्तों, एक चम्मच के करीब मैंने पोटास लिया है। पोटास से पौधे का समुचित विकास होता है, कलियाँ फूल बन के ही गिरती। तो पोटास डालने से पौधे की जड़ों का निर्माण होता है। और एक चम्मच के करीब मैंने मल्टीविटामिन्स लिया। मल्टीविटामिन्स में पौधों को जो भी ज़रूरी पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है वो पूरी हो जाती है। और पोटास डालने से भरपूर मात्रा में फूल और कलियाँ आते हैं, जैसे आपने देखा है। तो मैं हर महीने में एक बार एक चम्मच पोटास और एक चम्मच ये मल्टीविटामिन्स डालती हूँ। और एक दिन पहले मैंने इसमें गोबर की खाद डाली हुई थी। खुद ही देख सकते हैं मिट्टी काली काली दिख रही है, तो मैंने गोबर की खाद डाली थी और खुदाई कर दी थी दोस्तों। तो आप भी ये दोनों खाद डालना ना भूलिएगा, ये पौधे का समुचित विकास करता है। पौधे की अगर रुकी हुई ग्रोथ है तो वो सही हो जाएगी, अगर पौधा मरने के कगार पे है तो वो सही हो जाएगा दोस्तों। और उसके बाद भरपूर मात्रा में पानी डालना न भूलिएगा दोस्तों। आज थोड़ी मेरी वीडियो में बीच बीच में बाधा अवरोध हो रही है दोस्तों, उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे। मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब चल रही है, लेकिन वीडियो लाना बहुत ज़रूरी था क्योंकि मेरे फ्रेंड लोग इंतज़ार करते रहते हैं। तो देख सकते हैं कि दोस्तों कि आज मेरे गार्डन में कितने प्यारे प्यारे फूल आए हैं। तो मैं इसी खाद का उपयोग करती हूँ अपने मही अपने पौधों में, और ऐसे ही फूल वगैरह भरपूर मात्रा में आते हैं दोस्तों। तो आप भी इसको हर तरह के फूल में डाल सकते हैं, चाहे वह गुड़हल हो, चाहे गेंदा हो, चाहे अपराजिता हो, चाहे फल वाला हो, कोई भी हो, फल वाला, फूल वाला, चाहे सब्जी हो, किसी में भी अगर पोटास और मल्टीविटामिन्स डालते हैं तो अगर फल वाले में डालते हैं तो फलों की बढ़ोतरी होगी, फूल वाले में डालते हैं तो फूलों की बढ़ोतरी होगी, अगर सब्जी वाले में डाल रहे हैं तो सब्जी की बढ़ोतरी होगी। जो भी अगर सब्जी वाले में डाल रहे हैं तो जो भी फूल आएंगे वह सब्जी में ही कन्वर्ट होंगे, वह फूल बिना सब्जी बने वह गिरेंगे नहीं। तो इसको आप डालना ना भूलिएगा दोस्तों। तो मेरी वीडियो पसंद आएगी तो please like, subscribe, comment and share ज़रूर करिएगा। और बीच बीच में जो बाधा आई है उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। Thank you for watching.